Welcome बच्चों, हम सॉल्व कर रहे हैं कक्षा छह गणित अभ्यास 3f। पहला प्रश्न है, निम्नांकित का मान ज्ञात कीजिए। पहला हमसे कह रहा है 21 धन 18 भागा तीन। तो देखिए इसको हम सॉल्व करेंगे बच्चों। पहले हम क्वेश्चन यहाँ पे लिख लेते हैं, 21 धन 18 भागा तीन। तो इसको हम कैसे सॉल्व करते हैं बच्चों, इसको हम सॉल्व करते हैं भागु जोग से। किससे? भागु जोग। और इसके पहले हमको ब्रैकेट हटाना होता है, ठीक है, ब्रैकेट हटाते हैं हम, उसके बाद भागु जोग करते हैं। सबसे पहले हम भाग करते हैं। तो यहाँ पे भाग क्या है, 18 भागा तीन। तो देखिए इसको हम कैसे करेंगे, इसको हम लिख सकते हैं 21 धन 18 बटा तीन। तीन से काटेंगे, तीन छक अट्ठारह आ जाएगा, इक्कीस धन छह बराबर आंसर क्या आ जाएगा हमारा 27। तो पहले वाले का आंसर हमारा क्या हो गया बच्चों, इसका आंसर हमारा हो गया 27। सेकंड हम करते हैं 123 ऋण इक्यासी भागा नौ। इसको हम लिख सकते हैं 123 ऋण इक्यासी बटा नौ, नौ नौ इक्यासी यानी 123 ऋण नौ, आंसर आ जाएगा हमारा 114। थर्ड में हमसे कह रहा है बच्चों 13 ऋण ब्रैकेट में आठ गुणे दो धन तीन। तो सबसे पहले हम ब्रैकेट के अंदर को सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा तेरह ऋण आठ दूनी सोलह धन तीन। उसके बाद पहले हम जोड़ करते हैं तो प्लस वाला प्लस से जुड़ जाएगा, तो सोलह ऋण सोलह आंसर आ जाएगा हमारा जीरो। चलिए नेक्स्ट हम करते हैं फोर्थ क्वेश्चन। फोर्थ हमसे कह रहा है बच्चों बारह ऋण ब्रैकेट में तेरह ऋण बारह भागा तीन, बारह ऋण तेरह ऋण बारह भागा तीन। इसको हम लिख सकते हैं बारह ऋण तेरह ऋण बारह बटा तीन। इसको काटेंगे तीन चौक बारह, तो इसको हम लिख सकते हैं अब बारह ऋण ब्रैकेट में तेरह ऋण चार, ये हो जाएगा हमारा बारह ऋण तेरह में से चार गया नौ। तो आंसर हमारा क्या आ जाएगा बच्चों, आंसर हमारा आ जाएगा तीन। तो देखिए पहले हम यहाँ पे आंसर लिख लेते हैं। थर्ड का हमारा क्या आंसर आया था बच्चों, थर्ड वाले का हमारा आंसर आया था जीरो। फोर्थ वाले का आंसर हमारा क्या आया था बच्चों, फोर्थ वाले का आंसर हमारा आया था तीन और सेकंड वाले का आंसर हमारा आया था एक सौ चौदह। अब नेक्स्ट जो हम सॉल्व करेंगे वो इसको सॉल्व करेंगे बच्चों, अट्ठाईस ऋण पांच गुणे सात धन सात। तो इसको हम यहीं पे सॉल्व कर सकते हैं, यहाँ पे जगह है। तो देखिए ये हो जाएगा, पहले हम गुणा करेंगे तो अट्ठाईस ऋण पांच सते पैंतीस धन सात, अट्ठाईस और सात जोड़ देंगे बच्चों, ये हो जाएगा पैंतीस ऋण पैंतीस, आंसर आ जाएगा जीरो। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? जीरो। इसी तरह से हम इसको करेंगे तो एक सौ सत्रह भागा, अब सात और छह को पहले जोड़ लेंगे तो सात और छह बच्चों हमारा हो जाएगा तेरह, और एक सौ सत्रह में तेरह से भाग देंगे तो हमारा जो आंसर आएगा बच्चों वो आएगा नौ। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? नौ। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट देखिए हमसे कह रहा है सातवां प्रश्न, ऋण सत्रह धन आठ भागा सा ब्रैकेट में सात ऋण तीन। तो इसको हम सॉल्व करेंगे बच्चों। चलिए इसके लिए हमें रफ पेज लेना पड़ेगा फिर से। देखिए इसको हम सॉल्व करते हैं, ऋण सत्रह प्लस आठ भागा ब्रैकेट में सात ऋण तीन, तो ये हो जाएगा ऋण सत्रह प्लस आठ भागा सात में से तीन गया चार। इसको हम लिख सकते हैं ऋण सत्रह प्लस आठ बटा चार, चार से काट देंगे चार दूनी आठ आ जाएगा ऋण सत्रह प्लस दो, आंसर आ जाएगा हमारा पंद्रह। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऋण पंद्रह, सॉरी ऋण पंद्रह। नेक्स्ट हम हल करते हैं बच्चों आठवां, ऋण तीन प्लस ऋण छह भागा ऋण तीन। तो करते हैं इसको हम यहाँ पे, तो ये हो जाएगा ऋण तीन प्लस ऋण छह बटा ऋण तीन, तीन से काट देंगे, ऋण से ऋण कट जाएगा, तीन दूनी छह, तो ये हो जाएगा ऋण तीन प्लस दो, आंसर क्या आ जाएगा हमारा? ऋण एक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऋण एक। नेक्स्ट देखिए बच्चों नाइन्थ क्वेश्चन, सत्रह धन ऋण दो गुणे ऋण पांच गुणे ऋण चार, इसको हल करेंगे। देखिए ये हो जाएगा हमारा सत्रह धन ऋण दो गुणे ऋण पांच ऋण चार, तो ये हो जाएगा सत्रह धन, इन दोनों का आपस में पहले गुणा करेंगे तो ये ऋण ऋण का गुणा होके धन हो जाएगा दस ऋण चार, तो दस में से चार ये हो जाएगा सत्ताईस ऋण चार, आंसर क्या आ जाएगा बच्चों हमारा? तेईस। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तेईस। नेक्स्ट हम करते हैं टेंथ क्वेश्चन, तेरह भागा बार चार ऋण तीन। तो पहले हम बार वाले को सॉल्व करते हैं, तो ये हो जाएगा तेरह भागा चार ऋण तीन दिया है तो चार में से तीन जाएगा तो एक हो जाएगा, तो ये हो जाएगा तेरह बटा एक, यानी आंसर हो जाएगा हमारा तेरह। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? तेरह। कह रहा है ऋण छत्तीस गुणे ऋण एक धन ऋण चौबीस भागा छह।
इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे बच्चों, देखिए ये हो जाएगा ऋण छत्तीस गुणे ऋण एक यानी छत्तीस प्लस इधर हमारा हो जाएगा ऋण चौबीस बटा छः, छः से काटेंगे छः चौक चौबीस, तो ये हो जाएगा हमारा छत्तीस ऋण चार, आंसर आ जाएगा हमारा बत्तीस। लास्ट क्वेश्चन क्या है बच्चों, ऋण पांच ऋण पांच ऋण ऋण पैंतालीस भागा ऋण पंद्रह धन ऋण तीन गुणे पांच। इसको हम करेंगे, देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, भाग करेंगे, तो ये हो जाएगा हमारा ऋण पांच ऋण ऋण पैंतालीस बटा ऋण पंद्रह, इधर हो जाएगा हमारा प्लस ऋण तीन गुणे पांच, पंद्रह तिया पैंतालीस, तो ये हो जाएगा हमारा ऋण पांच ऋण तीन धन, अब इसका गुणा कर देंगे तो ये हो जाएगा ऋण पंद्रह, ये हो जाएगा बच्चों हमारा ऋण पांच ऋण तीन और ऋण पंद्रह, तीनों जुड़ जाएंगे, निशान लगेगा ऋण का, आंसर आ जाएगा हमारा ऋण तेईस। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऋण तेईस। नेक्स्ट कह रहा है कोष्टक की सहायता से निम्नलिखित कथनों के लिए गणितीय पद संगति लिखिए। तो चलिए लिख लेते हैं। आठ से छह और तीन के योगफल का गुणा, आठ से छह और तीन के योगफल का गुणा, तो आठ में छह और तीन के योगफल का गुणा इस तरह से लिख देंगे। फिर कह रहा अट्ठारह में चार और दो के योगफल का भाग, तो अट्ठारह भागा ब्रैकेट में चार और दो। नेक्स्ट कह रहा बीस में छह और दो के अंतर से भाग, तो बीस भागा ब्रैकेट में छह ऋण दो। नेक्स्ट कह रहा है चार और पांच के गुणनफल से बारह घटाना, तो चार गुणे पांच ऋण बारह। नेक्स्ट कह रहा है चालीस में पांच और दो के योगफल से एक अधिक संख्या का भाग, तो हम यहाँ लिख देंगे चालीस भागा मझला ब्रैकेट लगाएंगे पांच धन दो जोड़ देंगे के योगफल से एक अधिक संख्या, तो यानी प्लस वन, और ये हो गया हमारा, ठीक। फिर कह रहा है तीन से बारह और सात के अंतर से एक कम संख्या का गुणा, तो तीन गुणे हो जाएगा हमारा, देखिए फिर मझला ब्रैकेट लगाएंगे, बारह और सात का अंतर हो जाएगा बारह ऋण सात से एक कम, तो एक हो जाएगा कम, ये हो जाएगा हमारा। ठीक है, नेक्स्ट हमसे कह रहा है कि सरल कीजिए, इन सारे हमको क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। तो इसको भी सॉल्व करने के लिए हमें रफ की जरूरत पड़ेगी बच्चों। तो चलिए हम इसको सॉल्व करते हैं। अब डायरेक्ट मैं यही क्वेश्चन लिख के सॉल्व करूंगी बच्चों। देखिए बच्चों, का प्रश्न जो हमारा है वो कह रहा है बीस धन ब्रैकेट में नौ ऋण पांच धन ब्रैकेट में छह ऋण चार। तो सबसे पहले बच्चों हम छोटे ब्रैकेट को हल करते हैं। तो चलिए हम इसको सॉल्व करते हैं। तो ये हो जाएगा बीस धन नौ ऋण पांच प्लस ब्रैकेट के अंदर का सॉल्व करेंगे तो छह में से चार जाएगा तो आएगा हमारा दो। अब हम इसको सॉल्व करेंगे तो बीस धन देखिए नौ दो ग्यारह, ग्यारह में से पांच जाएगा ऋण पांच, फिर ये हो जाएगा बीस धन ग्यारह में से पांच गया छह, तो आंसर आ जाएगा हमारा छब्बीस। इस तरह से बच्चों हमको स्टेप बाय स्टेप इसको करना है। अगर आप स्टेप को स्किप करेंगे तो यहाँ पे आपसे गलती हो सकती है। तो हमारा क वाले का आंसर क्या हो जाएगा छब्बीस। नेक्स्ट देखिए बच्चों, ख में हमसे कह रहा है अस्सी गुणे बड़े ब्रैकेट में छप्पन ऋण मझले ब्रैकेट में सात गुणे आठ धन छोटे ब्रैकेट में तेरह ऋण दो गुणे पांच मझला ब्रैकेट फिर बड़ा ब्रैकेट। तो सबसे पहले हम छोटे ब्रैकेट में सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा अस्सी गुणे छप्पन ऋण मझले ब्रैकेट में सात गुणे आठ धन, देखिए दो गुणे पांच हो जाएगा दस, तो तेरह ऋण दस, तेरह ऋण दस, फिर ये हो जाएगा अस्सी गुणे छप्पन ऋण सात गुणे आठ धन तेरह में से दस गया तीन। अब छोटा ब्रैकेट हट गया। अब हम मझले ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे। अस्सी गुणे छप्पन ऋण सात आठ छप्पन धन तीन, ये हो जाएगा बच्चों हमारा फिफ्टी नाइन। पहले हमने गुणा किया और फिर हमने जोड़ दिया, तो ये हमारा आंसर आ जाएगा अस्सी गुणे ऋण तीन।
अस्सी गुणे ऋण तीन। तो हमारा जो आंसर आएगा बच्चों फाइनल वो क्या आएगा, गुणा कर लेंगे हम ऋण दो सौ चालीस, ऋण दो सौ चालीस। देखिए बच्चों 121 भागा बड़े ब्रैकेट में 16 ऋण मझले ब्रैकेट में 14 ऋण 3 छोटे ब्रैकेट में 9 ऋण 6, सारे ब्रैकेट क्लोज। तो इसको हम सॉल्व करेंगे। देखिए 121 भागा 16 ऋण 14 ऋण 3, अब 9 में से 6 गया तो 3, तो गुणे हो जाएगा 3 और छोटा ब्रैकेट हट जाएगा। फिर ये हो जाएगा 121 भागा बड़े ब्रैकेट में 16 ऋण, अब यहाँ पे पहले हम गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा 14 ऋण तीन त्रिक का 9, फिर हम करेंगे तो 121 भागा 16 ऋण 14 में से 9 गया आएगा हमारा 5, तो ये हो जाएगा बच्चों 121 भागा 11। आंसर जो हमारा फाइनल आएगा बच्चों वो आएगा 11। आंसर क्या आ जाएगा 11। इस तरह से बच्चों देखिए बच्चों घा हो जाएगा 5 बड़े ब्रैकेट में 18 धन मझले ब्रैकेट में 3 धन 6 छोटे ब्रैकेट में 5 ऋण 3 सारे ब्रैकेट क्लोज। इसको हम हल करेंगे तो 5 बड़े ब्रैकेट में हो जाएगा 18 धन मझला ब्रैकेट 3 धन 6 और 5 में से 3 गया तो 6 गुणे 2, छोटा ब्रैकेट हट जाएगा। अब हम क्या करेंगे, गुणा करेंगे पहले, तो 18 धन 3 धन 6 गुणे 2 हो जाएगा 12। अब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा 5 18 धन 12 3 हो जाएगा आपका 15। तो यहाँ पे हो जाएगा 5, इन दोनों को जोड़ देंगे गुणे 18 और 15 33। तो जो फाइनल आंसर हमारा आएगा बच्चों वो आएगा 165। आंसर क्या आ जाएगा 165। इस तरह से हम सॉल्व करेंगे बच्चों। नेक्स्ट हमारा बच्चों 16 धन मझले ब्रैकेट में 1 धन छोटे ब्रैकेट में 16 ऋण 3 गुणे 4 मझला ब्रैकेट क्लोज। तो ये हो जाएगा हमारा देखिए 16 धन, पहले हम सॉल्व करेंगे 1 धन 16 में से 3 गया, ये हो जाएगा हमारा 16 में से 3 जाएगा बच्चों 13 और गुणे 4। अब हम पहले गुणा करेंगे तो 16 धन 1 धन 13 चौके बावन हो जाएगा बावन। नेक्स्ट हमारा जाएगा 16 धन तिरपन, जो फाइनल आंसर हमारा आएगा बच्चों वो क्या आएगा 69। ये हो जाएगा हमारा आंसर।
नेक्स्ट हमारा हो जाएगा बच्चों तीन ऋण बड़े ब्रैकेट में, तीन ऋण मझले ब्रैकेट में, तीन ऋण छोटे ब्रैकेट में, तीन ऋण बार तीन ऋण तीन, सारे ब्रैकेट क्लोज। तो सबसे पहले हम बार को सॉल्व करेंगे, ये हो जाएगा हमारा इस तरह से ऋण तीन में से तीन जाएगा, हो जाएगा ऋण जीरो। अब नेक्स्ट हम करेंगे बच्चों तो ये हो जाएगा हमारा तीन ऋण तीन ऋण तीन ऋण तीन। अब ये हो जाएगा तीन ऋण तीन, देखिए तीन में से तीन गया जीरो, तो ये हो जाएगा जीरो। फिर ये हो जाएगा हमारा तीन ऋण तीन। आंसर क्या आएगा फाइनल हमारा बच्चों, आंसर हमारा आएगा फाइनल जीरो। नेक्स्ट है बच्चों 112 ऋण बड़े ब्रैकेट में 121 भागा छोटे ब्रैकेट में 11 गुणे 11 छोटा ब्रैकेट क्लोज ऋण ऋण चार ऋण मझले ब्रैकेट में तीन ऋण बार आठ ऋण एक। तो सबसे पहले हम बार को सॉल्व करेंगे बच्चों, तो 112 ऋण 121 भागा, इसको हम कर सकते हैं बच्चों क्योंकि ये ब्रैकेट में है और इसके अंदर कुछ और नहीं है, तो इसको आप यहाँ पे डायरेक्ट भी 121 लिख सकते हैं। ऋण ऋण चार माइनस यहाँ पे तीन ऋण आठ में से एक गया सात। अब हम सॉल्व करेंगे नेक्स्ट, 121 भागा 121 ऋण और ऋण का गुणा होके हो जाएगा धन चार और ऋण और मझले ब्रैकेट में हम सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा ऋण चार, ब्रैकेट क्लोज। यहाँ पे 112 ऋण, अब हम पहले मझला ब्रैकेट खोलेंगे बच्चों, तो ये हो जाएगा हमारा 121 भागा 121 प्लस चार और ऋण और ऋण का गुणा होके बन जाएगा प्लस चार। अब हम पहले भाग करेंगे तो ये हो जाएगा 121 भागा 121 एक धन चार धन चार, ये हो जाएगा 112 ऋण चार चार आठ एक नौ। आंसर हमारा फाइनल जो आएगा बच्चों वो आएगा 103। फाइनल आंसर क्या आएगा बच्चों हमारा 103। इस तरह से बच्चों हम इसको सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है बच्चों ऋण दो मछली ब्रैकेट में ऋण पांच धन छोटे ब्रैकेट में ऋण पच्चीस मझला ब्रैकेट क्लोज गुणे ऋण सात ऋण छोटे ब्रैकेट में चार ऋण छह गुणे ऋण पांच। अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो सबसे पहले हम छोटा ब्रैकेट सॉल्व करेंगे बच्चों, तो ये हमारा हो जाएगा देखिए ऋण दो ऋण पांच धन ऋण पच्चीस।
गुणे ऋण सात, इसको हम सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा ऋण दो और ऋण पाँच। फिर हम सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा ऋण दो ऋण पाँच धन ऋण पच्चीस, यहाँ हो जाएगा ऋण सात, यहाँ पे हो जाएगा बच्चों ऋण दो ब्रैकेट में ऋण तीस ब्रैकेट में ऋण सात ऋण दस। इन तीनों का आपस में गुणा हो जाएगा तो बच्चों आ जाएगा यहाँ पे चार सौ बीस, ऋण चार सौ बीस और ऋण दस। तो फाइनल आंसर हमारा क्या आएगा बच्चों, ये दोनों जुड़ जाएंगे ऋण चार सौ तीस। इस तरह से बच्चों ये हमारा सॉल्व होगा। नेक्स्ट हमारा बच्चों ये जो लास्ट क्वेश्चन है हमारा, देखिए चार का ब्रैकेट में पच्चीस ऋण अट्ठारह भागा मझले ब्रैकेट में सात ऋण दो का तीन ऋण छोटे ब्रैकेट में तेरह ऋण चार ऋण तीन बार धन पाँच। इसको देखिए कैसे सॉल्व करेंगे। का की जगह गुणे लग जाता है बच्चों, तो ये हो जाएगा चार गुणे पच्चीस ऋण अट्ठारह भागा ब्रैकेट में सात ऋण दो गुणे तीन ऋण तेरह ऋण। पहले हम इसको सॉल्व करेंगे बार की जगह को, तो यहाँ हमारा हो जाएगा चार में से तीन जाएगा एक धन पाँच। फिर ये हो जाएगा हमारा चार गुणे पच्चीस ऋण अट्ठारह भागा, अब देखिए यहाँ पे हो जाएगा सात ऋण दो तिहाई छः, ऋण यहाँ पे हो जाएगा हमारा बारह और यहाँ पे धन पाँच। फिर ये हो जाएगा चार गुणे पच्चीस ऋण अट्ठारह भागा ब्रैकेट में, देखिए इन सबको हम सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा सात पाँच बारह और ये हो जाएगा ऋण अट्ठारह।
चार गुणे पच्चीस ऋण अट्ठारह भागा ऋण छः, ऋण अट्ठारह में ऋण छः से भाग देंगे आ जाएगा बच्चों धन तीन, तो ये हो जाएगा चार गुणे पच्चीस धन तीन बराबर, अब इसको हम करेंगे तो चार गुणे अट्ठाईस, तो जो फाइनल आंसर हमारा आएगा बच्चों वो आएगा एक सौ बारह। यहाँ पे बच्चों हमारी ये एक्सरसाइज, exercise 3f समाप्त होती है। इसके साथ ही हमारे चैप्टर 3 के सारे अभ्यास प्रश्न हल हो जाते हैं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। बाय बाय बच्चों।